Electric Current और Drift Velocity के बीच का रिलेशन फ्रिक्वेंटली बोर्ड में ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में या लॉन्ग आंसर में भी पूछा जाता है। लॉन्ग आंसर में जब आप क्वेश्चन को देखेंगे तो आपसे पूछा जाएगा what is drift velocity and derive the relation between electric current I and drift velocity D. पहले तो ये समझिए, अगर हमारे पास कोई मेटालिक कंडक्टर है तो मेटालिक कंडक्टर के अंदर के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जब तक कि आप इस पर बाहरी इलेक्ट्रिक फील्ड या यूँ कहिए कि एक्सटर्नल पोटेंशियल या एक्सटर्नल बैटरी नहीं लगाए होते हैं, अंदर के फ्री इलेक्ट्रॉन्स रैंडमली मूव कर रहे होते हैं, यत्र तत्र रैंडमली मूव कर रहे होते हैं और इनका रिजल्टेंट वेलोसिटी जीरो होता है। लेकिन जैसे ही आप में एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड या यूँ कहिए कि बैटरी जोड़ देते हैं, आपने यहाँ पर जब एक बैटरी जोड़ दिया तो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जिस साइड को आपने जोड़ा है वो हायर पोटेंशियल पे हो जाएगा और दूसरा साइड लोअर पोटेंशियल पे हो जाएगा। मतलब ये हायर पोटेंशियल हो जाएगा और ये लोअर पोटेंशियल हो जाएगा। अब इस कंडक्टर के अंदर में, इस मेटालिक कंडक्टर के अंदर में तो ओशियंस ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब भरपूर मात्रा में जो मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स है वो पॉजिटिव साइड की ओर ड्रिफ्ट करना शुरू कर देता है, पॉजिटिव साइड की ओर घिसकना शुरू कर देता है। मतलब ये लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की ओर आना शुरू कर देता है, जिसके कारण इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में आपको Electric Current देखने को मिलता है। तो जब हम किसी मेटालिक कंडक्टर को एक्सटर्नल बैटरी से जोड़ते हैं या एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड इस पर अप्लाई करते हैं, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से इस पर अप्लाई होता है, तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स जो हैं, जिस एवरेज वेलोसिटी के साथ पॉजिटिव साइड की ओर या हायर पोटेंशियल की ओर ड्रिफ्ट करते हैं या मूव करते हैं, हम उन्हीं वेलोसिटी को या सारे वेलोसिटीज के एवरेज को Drift Velocity बुलाते हैं। मतलब अगर हम लोग Drift Velocity की बात करें तो यहाँ पर मैं लिखवाऊंगा Drift Velocity के लिए, अगर हम इस आंसर की बात करें, ऐसे भी Drift Velocity टू मार्क्स में सेपरेटली पूछा जा सकता है। तो हम लोग कहेंगे the average velocity, the average velocity साथ साथ लिख लेंगे विथ विच इलेक्ट्रॉन्स, अच्छा कौन से इलेक्ट्रॉन्स होंगे, मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, electrons move towards towards positive side, positive side या higher potential in a conductor called drift velocity, called drift velocity. एक चीज आपको अपने जहन को बता देना है कि ये जो Drift Velocity है ये सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स के वेलोसिटीज का, जिस वेलोसिटी से ये पॉजिटिव साइड की ओर जाएंगे उसका एवरेज है। Drift Velocity को हम लोग वीडी से दिखाते हैं और इसकी वैल्यू जो आती है E into E by M into tau होता है। यहाँ पर ये जो टॉ है ये एवरेज रिलैक्सेशन टाइम है, वीडी Drift Velocity है, और ध्यान रखेंगे यहाँ पर ये वीडी Drift Velocity है।
ई जो है एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है और एम जो है वो एक इलेक्ट्रॉन का मास है। सेपरेटली किसी वीडियो में हम इस फॉर्मूले को भी डिराइव करवाने का काम करेंगे। Drift Velocity के और भी कई सारे फॉर्मूले हैं, जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड को वी बाई एल लिख करके E V by M L into tau लिख सकते हैं, और करंट इलेक्ट्रिसिटी में करंट के फॉर्म में भी हम लोग Drift Velocity को भी देखने का काम करेंगे। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि Drift Velocity के कितने फॉर्मूले आपको मालूम है और Drift Velocity का मोबिलिटी के साथ क्या रिलेशन है, मोबिलिटी म्यू के साथ, ये भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं जानना चाहता हूं कि आप में से कितने बच्चों को मोबिलिटी के बारे में पता है। बोर्ड में मोबिलिटी के बारे में भी अमूमन पूछा जाता है। इसके बाद इस सवाल का जो दूसरा हिस्सा है, बोला है कि आपको Electric Current I और Drift Velocity वीडी के बीच का रिलेशन निकालना है। आइए हम इस रिलेशन को भी निकालने का काम करते हैं। मैंने यहाँ पर हेडिंग पहले से लगा रखा है। सपोज करें कि हमारे पास एक, फिर से वही बात, मेटालिक कंडक्टर है। इस मेटालिक कंडक्टर का जो लेंथ है, मतलब हम मान लेते हैं इस कंडक्टर का जो लेंथ है एल है, और इसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया है, ये वाला एरिया ए है। के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं या फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स अभी तो रैंडमली मूव कर रहे होंगे जब तक कि बैटरी नहीं लगाया गया है, यत्र तत्र आवारा की तरह मूव कर रहे होंगे। लेकिन जैसे ही हम इसमें क्या लगा दें, जैसे ही हम लोग इसमें एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दें या एक्सटर्नल बैटरी लगा दें, तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि ये इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट करना शुरू कर देंगे पॉजिटिव साइड के तरफ या हायर पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। तो यहां पर कितना करंट बनेगा, उस करंट का इन इलेक्ट्रॉन्स के Drift Velocity के साथ, जिस वेलोसिटी से ये मूव कर रहे हैं वीडी, इस Drift Velocity के साथ क्या रिलेशन होगा, हमें ये फाइंड करना है। मैं यहाँ पर कुछ एजम्पशंस लेना चाहूंगा। पहला एजम्पशन ये लेना चाहूंगा कि मान लेते हैं कि हमारे पास जो हमारे पास जो कंडक्टर है इसका लेंथ एल है, एरिया ए है, और इसका जो नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है एन है। मैं एक चीज यहां बताना चाहूंगा, किसी भी कंडक्टर के एक मीटर क्यूब में अथवा यूनिट वॉल्यूम में, इकाई वॉल्यूम में, एक मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, तो हम लोग बोलते हैं नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। और number of number density of electron अगर आपको मालूम है तो आप टोटल वॉल्यूम से गुना करके टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी निकाल सकते हो। जरा समझिएगा मैं क्या कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि हम लोग मान लेते हैं, let us consider एक कंडक्टर, कंडक्टर का लेंथ एल है और क्रॉस सेक्शन एरिया ए है, क्रॉस सेक्शन एरिया ए है इसका, and having number density of electron. मैं बार बार कह रहा हूं कि नंबर डेंसिटी का मतलब क्या है? नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन का मतलब टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं, एक मीटर क्यूब वॉल्यूम में या यूनिट वॉल्यूम में कितना And having number of density of electron as n. एक मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन होगा उसको हम लोग नंबर डेंसिटी से दिखाते हैं। तो मैं फिर से एक बात बोल रहा हूं, इसके टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को समझिएगा, ये आपको दूसरे चैप्टर्स में भी काम आएगा। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को हम लोग कैपिटल एन से दिखाते हैं। अगर इसके वी वॉल्यूम में, आप इसको और बेसिकली ऐसे समझिए, मान लीजिए आपके पास एक कंडक्टर है, तार है, का जो वॉल्यूम है, आयतन है, वो मान लीजिए 15 मीटर क्यूब है, और इसके 15 मीटर क्यूब में मान लीजिए कि आपके पास 600 इलेक्ट्रॉन है, 15 मीटर क्यूब में आपके पास 600 इलेक्ट्रॉन है, तो इसके एक मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन होगा भैया? 600 बट्टा 15, यानी 40 इलेक्ट्रॉन पर मीटर क्यूब। एक मीटर क्यूब में जो इलेक्ट्रॉन होगा इसको हम लोग दिखाएंगे स्मॉल एन से, नंबर डेंसिटी, और टोटल जो होगा उसको कैपिटल एन से। समझ रहे हैं बात? यहां पे हम लोगों ने एजम्पशन लिया है कि हमारे पास कंडक्टर है, इसका नंबर डेंसिटी स्मॉल एन है। तो यहां पर अगर आप टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाल लें, जरा समझिएगा, यहां पर अगर आप टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाल लें, आखिर हम लोग ये निकाल ही क्यों रहे हैं, जस्ट आपको बताऊंगा। हम लोग करंट निकालने के लिए चार्ज बाय टाइम करेंगे, और इस कंडक्टर से कितने चार्ज का मूवमेंट हुआ है ये निकालने के लिए गिनना पड़ेगा कि कितने इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट हुआ है। एक इलेक्ट्रॉन ई चार्ज कैरी करेगा, पांच इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो पांच गुने ई चार्ज कैरी करेगा, और अगर कैपिटल एन इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो capital N into E charge carry करेगा। इससे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है हमें। टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर एन निकाल लें तो नंबर डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ठीक है, क्योंकि एक मीटर क्यूब में तो small n electron, number density small n है, एक मीटर क्यूब में स्मॉल एन, तो टोटल वॉल्यूम में number density small n into volume. अब वॉल्यूम तो क्लियरली नहीं मालूम है, लेकिन हमें मालूम है कि हमारे कंडक्टर का क्रॉस सेक्शन एरिया ए है और लेंथ एल है, तो हम लोग इसको वॉल्यूम को ए इंटू एल लिख सकते हैं। तो हमें टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिल गया। अच्छा, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर मिल गया तो हम लोग टोटल, अगर हम लोग यहां पर Electric Current निकाल लें, ठीक है, आपको बखूबी मालूम होगा Electric Current आई जो होता है total charge flown by total time taken के बराबर होता है। मतलब इस कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन एरिया से अगर टी टाइम में क्यू चार्ज फ्लो किया तो करंट बराबर क्यू अपॉन टी होता है। अब आपको मालूम है कि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स का मोशन हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन मूव किया होगा तो ई चार्ज, दो मूव किया होगा तो टू ई चार्ज। यहां पर कैपिटल एन इलेक्ट्रॉन मूव किया है तो एन ई अपॉन में टी, एन ई हो गया यहां पर चार्ज। अब अगर आंखें ठीक हो, दिख रहा है एन जो है मतलब टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो एन ए एल के बराबर है, तो अपन लिख सकते हैं एन ए एल और अपॉन में टाइम कितना लगेगा इलेक्ट्रॉन को इसको क्रॉस करने में। यहाँ का लेंथ जो है वो एल है, और इलेक्ट्रॉन का जो Drift Velocity है वीडी है। तो इस कंडक्टर के अक्रॉस मूव करने में कितना टाइम लगेगा? भैया टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, समय बराबर होता है दूरी बट्टा चाल। इस एल लेंथ को मूव करने में वीडी एवरेज वेलोसिटी से कितना टाइम लगना है? ये टाइम लगना है एल अपॉन में वीडी। तो इस टाइम को, ये जो टाइम है, time taken to cross the conductor, तो हम लोग लिख सकते हैं एल अपॉन में वीडी। आप समझें, टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। यहाँ इलेक्ट्रॉन्स का एवरेज वेलोसिटी वीडी यानी Drift Velocity है, लेंथ एल है तो एल अपॉन वीडी। यहाँ से अच्छा ई छूट गया, यहाँ पर ई क्या था, एन इंटू ई था, तो एन एल इंटू ई हो जाएगा। अब ये एल से एल कट गया और ये वीडी ऊपर चला जाएगा। करंट हमारे पास आ गया एन ई ए डी या एन ए ई डी। ध्यान रखेंगे, मैं वापस से बता रहा हूं, एन यहाँ पर नंबर डेंसिटी है, ई यहाँ पर चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है 1.6 ten to the power minus nineteen coulomb. ये यहाँ पर क्रॉस सेक्शन एरिया है, क्योंकि हम लोगों ने डेरिवेशन में ऊपर में ही लिख दिया है N number density of electron और क्रॉस सेक्शन एरिया को ए लिख दिया है, ठीक है। वीडी यहाँ पर क्या है, Drift Velocity of electron. VD यहाँ पर क्या है, Drift Velocity ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो बोर्ड के लिए इस इंपॉर्टेंट डेरिवेशन को अच्छे से सीख लें आप और एक बार लिख करके प्रैक्टिस कर लें आप। मैं आपको बता दिया कि आप करंट और Drift Velocity के रिलेशन को कैसे डिराइव करेंगे, I is equal to N E A V D होता है। इस वीडियो को यहीं खत्म करेंगे। आपको 75DayshardChallenge में और कौन-कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए ये कमेंट करके आप जरूर बताएंगे, ताकि मैं लास्ट मोमेंट पर आपकी और बेहतर मदद कर सकूं। Thank you so much.